Good morning students, now we will discuss the second topic of our 14th chapter, जो किया, Government, Budget and the Economy. पहले topic दे वेचा आप एदी introduction, definition ते किया, एदी meanings नो डिसकस कीता, आज आप एदी features देखांगे कि जड़े government budget आ, वोदे केड़े केड़े features आ, वोदे केड़े केड़े विशेश्या में जड़े वेचे मजूद हों दिया, फर्स्ट किया, it is a statement, आप पहला भी पढ़ा सी एक statement जीदे वेच की की हुंदा, expected मतलब सभावित खर्च ते आमदन, ठीक है, मतलब revenue and expenditure of the public authorities concerned, मतलब एक एहुजे statement जीदे वेचे सभावित आमदन ते खर्च ते की किता जान्दा, विवरन किता जान्दा, भी ओदे वेचे हे statement दितियां हुयां दिया, नभी कैसा आमना खर्च periodicity with the generaly, generally मतलब आम तोर्दे वन financial year, भी कि आम तोर्दे एह एक वित्ती चाल दे लें हुदा, भी कै पाइनाशियर मतलब तौनु पहला में देशा सिगा फाइनाशियर कि तो स्टार्ट हुंदा एक प्रयाल तो लेके कत्ती मार्च तक ठीक है यह आम तोरते है कि वित्ती साल दे लेई बजट हुंदा ठीक है यह फीचर्स का रहे हैं आपा अगे देखो it has a sanction of public authorities sanction मतलब यहनों की दी परवान गी हुंदिया सरकार दी परवान गी हुंदिया मतलब यह बजट की दे द्वारा किया बनाया जान्दा गोर्मेंट द्वारा बनाया जान्दा ठीक है यह तो अगे देखो it is a procedure by which the collection of revenue and the management of the expenditure is to be executed देखो एदे बैचे की दा परसीडर हुंदा एदे बैचे किया के इंदे जडिया आमदन दी वसूली ते खर्चे दे परबांद दी विदी दा वर्नन कीता जान्दा ठीक है देखो कितो गितो सरकार्नों किया बी आमदन अकथी हुनिया ओधी collection हुनिया ठीक है कितो गितो आमदन ओनिया ते किते खर्चे करने है ठीक है ओधी विदी दा किया देवेचे बैज वर्नन कीता जान्दा ठीक है एक परसीडर हुनदा होदा लास्ट बनेस्ट ओफ एंटीश्प Landing की उन धा किसे तो भी अमीद लेके चल लड़like जाए चाँमत्व गया problem विदियां दे नाल जड़े खर्चते आमधन कीते जानगे ओदे नाल किया अग्गे जाके कॉंट्री पॉजिटिव कॉंट्रीबुएशन आऊगा कीदे वैच ही सपाऊगा एकनॉमिक ग्रोथ ठीक है एस सामना के केंदे रैमिन्यू ते एकस्पैंडी चरते विदियां कठियां करन दियां विदियां बनाया जानगे जीदे नाल किया एकनॉमिक ग्रोथ रैच वादा होवेगा ठीक है एक इसी सारे गॉर्मेंट बजड़ दे किया फीचर्स ठीक है एस तो अग्या पर डिस्कस कर दियां भी अब्जेक्टिवस ओफ गॉर्मेंट बजड़ किया अब्जेक्टिव मतल सरकार देखी की ओदेश देखो अंजड़ा सरकार गॉर्मेंट बजड़ बनाओ दिया ठीक है ओदे कोई अधेश हुन देया भी कादली बनाओने देखो सरकार गॉर्मेंट बाद बनाओ चै만umbles मतल किया अब्ल भी काम कर दिया हो, इंक अधेश किया भी इंता ठीक है तो फॉर्मेंटं घुक्जार लंगान मतलव सरकाद सरकार दावतर हो और मतलवड़ कारनी ले करनी देखो साधना दी पुन्नर वंध ठीक है दा गॉर्मेंट इम्स एट अचीविंग दा अब्जेक्टिव ओफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन एंड शोशल वेलफेर थ्रो रियालोकेशन ओफ रिसोर्स ठीक है केंदे सरकार दा की ये देश हुंदा हो अपने जड़े उ वाइटा करने चाहिए किसे सावन आपने सुसाइटी ठीक है अपने समाज वेचे जड़े लोक रैंदया उनन दी ठीक है तोने पुनम्ना इसकें डें देश हिलादों तों मदेशिए निवीत के लुख इ अीन दिदेया सरकार देखो कि ये जड़ी आपनी वेचे हैं नौ प्राइज वाद जान दे नालोदी डुमार्ड अपने आप काट जान दिया ते लोक काट तक्रीद में लाग देंदे ठीक है प्राइज देखो के अधे यह था होगी यह नॉन डिजारेबल गोर्ष ते एस तो बिना जरी शोशली डिजारेबल गोर्ष हों दिया जिनन लोक काट दी लोड हों दिया आम जिंदिगी देवेचो वर्त देया ठीक है एहोजिया वस्तुमां ते सरकार किया सबसीटी लगा द कर दिया मतलों उनन wires की शोट दे दिया जा सरकार उनवैं की यह फैसे दे ऐह थिका swallow मतलब आम यूथ थ Bakु यूद किया भूर्ष वंहति वह थ काट डिस्रिपीशन की को यो दुआ एक तर स्टेट लाइक इन्डिया कंट्री यो एक वेलफेर स्टेट जरी वेड़र स्टेट गालेंगें। यो यो पनाई जान दिया हैं, तो देखो, शोशाल जस्टीस इस दा मेन अब्जेक्टिव, ठीक है। हों देखो इंडिया वर्गे जरियां कंट्रीज ठीके वेलफेर स्टेट्स उनना मेन अब्जक्ट की हुंदा शोशल जस्टिस मतलो लोकानों इंसाफ दोना ठीके समाज नाल इंसाफ करना सो गौर्मेंट की कर दिया है गौर्मेंट यूज वेरियस टूल्स ओफ टक्षेशन अंड सबसीटी तू नेरो डाउन दा गयाप प्ट्वीन है अंड है नौर्स देखो त्यान ना समझो होन के अंदे भी जिडे है अंड है नौर्स उननना वेच बहुत ज़्यादा गयाप हो है हमाजे गयाश इन समाजी आं गयाश पार्स सबस्कितरों सबस्क्राइब ना गयाए यूज प्ट्वी यूज आ हमाजे जांद हो मतलू जेडे ग्रीब होना नौनous खाना भी नहीं ज़ड़ता थीग होन कथे ङूज आशान आ फोन अमीर होई जान आग्र्मेंट ग्रीब होई जान दिया इनना विचाले जड़ा है ग्याब उनू नेरो ढाउन कर ले सीमत कर ले उनू काट कर लें निदी इसे निवर रचेशन पनाओधिया जिना ननाल किया और इच पिपल नू जादा टैसल गादें दिया ते एदे पूर पिपल से जादा बरडन नहीं हों धिन द जिए शुडब इन्फलेशन और डीफलेश्न ठीक है और प्राइस स्टेबिल्टी देखो की हूं दा आम शापदां दिवैचे तो एदो पहला में दसहा है जदो हमः प्राइस वहाघ जांदिया फिfürजंगे करदे द्रा दें देद्र दुनों ही ओन्दे नाल पावें इंफलेशन आई आईया अपने एकौनमी दे वेचे चाहें डीफलेशन आईया ठीक है यह दुनने ही बहुत खतरनाक हा सो इनन दे वैच्छ किया एक बैलेंस जा होना चाहिए दा उस फ्थेर होनिया चाहिए कीमत्यां कथांति ठीकिया होनि की का दिया budgetary policies अपनों दिया budget नितियां अपनों दिया जी दे वेच किया के अधे price stability दे नाल की हुंदा जरे producers हुंदे या ठीक है जे price stable रहेंगे ठीक हो अपने ऐसा अधना production करने की हो आप दे वाद वाद किया satisfaction प्रापत करने ते वाद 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 उन्हानों profit होए जो प्राइस stability होगी कीमत वेच स्थेरता होगी ता उन्हान दी investment दे वेच भी वादा होगा ठीक है ओव इन्वेस्टमेंट जादा करने जो तो कोई producer economy दे वेचे investment जादा कर दे अपने पैसे जादा इन्वेस्ट कर दे ठीक है तांक ही होगा economic growth दे वेच किया accelerate हो जोगी मतलो ओधी गतिया जड़ी हो तेज हो जोगी ठीक है economic growth दी ऐस तो अगे किया economic growth हों देखो सब तो main point एह है ठीक है एदा मौक्ष देश किया government पजर्दा की economic आर्थिक विकास किया दी गतिनों तेज करना economic growth करनी है ठीक है economic growth का दे द्वारा किती जान दिया जदो re allocation of resources होगी ठीक है जाँ फेर resources दी किया distribution redistribution of income एंड आपा पहला भी पढ़िया सी income and wealth ठीक है economic stability होगी आर्थिक तोरते किया स्थेरता आओगी ते full employment होगी मतला सारे हैंनों कम मिलुगा इनना सारे देश्यान पूरा करकी ही किया economic growth होगी जदो economic growth वैचे बादा आओगा ठीक है बजट दे नाल इनन वेच किया budget दे उदेश पूरे होजानगे सारे ठीक है ताकी होगा आपने देश दी अपनी economy दी economic growth वैचे वाद्द होगा इननने उदेश एत्वतिकरी complete हो जानदे है so thank you students